आज की कहानी है Cat ka akela pan। Cat के पड़ोस में उसका कोई दोस्त नहीं था। वो रोजाना देखती थी कि सारे बच्चे शाम को पार्क में खेलने जाते थे। एक दिन कैट की मम्मी ने कहा, तुम्हारी आंटी वैन अपनी बहन को देखरेख करने के लिए जा रही है। वो उनकी बेटी नोरा कुछ दिन हमारे साथ रहेगी। वो अपनी छुट्टियां बिताने यहाँ पर आ रही है। तुम उसकी देखभाल करना और देखना कि उसे अपने घर की याद ना सताए। नोरा को अकेलापन महसूस ना हो, इसकी जिम्मेदारी तुम्हारी है। अगले ही दिन नोरा आकर पहुंच गई। आते वक्त वो अपने पालतू कुत्ते को साथ में लेकर आई थी। नोरा ने बताया कि उसका कुत्ता बहुत बुद्धिमान है, इसलिए उसका नाम गूगल रख दिया है। नोरा ने देखा कि कैट खिड़की से पार्क में आने जाने वाले बच्चे को देख रही थी।